Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. आज हम आपके लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड 20 क्वेश्चन लेके आए हैं, जो कि रिजर्वॉयर डैम्स, Earthan dam, तो इस तरह के जितने भी डैम्स हैं उनसे जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं वो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन जो होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो बोला कि फिलअप, आपको फिलअप करने हैं। उसके बाद जो है नेक्स्ट पार्ट है उसमें भी आपको फिलअप ही करने हैं। तो इस तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको इसके बारे में नॉलेज होना ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो पॉइंट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि storage reservoir are used to, storage reservoir होता है जिसको आप यूज करते हैं टू डैश के लिए, किसके लिए हम इसको यूज करते हैं? तो स्टोरेज रिजर्वोयर जो होता है उसको हम यूज़ करते हैं ताकि जो पानी होता है अप साइड जो होती है डैम की, वहाँ पर हम उसको स्टोर कर सके। तो यहाँ पर ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। तो इस पॉइंट को आप याद रखिए, रिजर्वोयर को हम इसलिए यूज़ करते हैं। अगला देखिए, dash is used for determining the area enclosed within each contour. Dash कौन सा होता है? अब यहाँ पे देखिए एरिया की बात हो रही है तो डिटरमाइन करता है एरिया को कंटूर का। तो सभी को पता है कि भाई इसके लिए हम प्लेनीमीटर जो होता है उसको यूज करते हैं। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं आपको सोचने पर मजबूर कर देते हैं और आपका जो क्वेश्चन थोड़ा बहुत अटका हुआ होता है तो वो आपको कंफर्म हो जाता है कि भाई आपको ये क्वेश्चन जो है अब आ गया, आ गया, अब आप नहीं बोलेंगे इस क्वेश्चन को। तो इस तरह क्वेश्चन लगाना भी बहुत ही ज़रूरी है। चार ऑप्शन दिए होते हैं तो वो तो कोई भी लगा सकता है तुक्का लगा के। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं ये आपके लिए अच्छे होते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस क्वेश्चन का हमारा प्लेनीमीटर होगा। अगला देखिए, inundated area upside of dam when the level of the water in the reservoir rise up to high flood level is called, उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं water spread area. Water spread area हम उसको बोलते हैं। ये पॉइंट आप याद रखिए। उसके बाद देखिए, Bhakra dam in Punjab is a, Bhakra बाँध सभी को पता है कि भाई ये पंजाब में है, तो बोल रहा है कि अब ये किस तरह का डैम है। आपको पता है कि डैम जो होते हैं वैसे उसको तीन चार कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है, अकॉर्डिंग टू जैसे मटेरियल जो हम यूज़ करते हैं, अकॉर्डिंग टू स्टेबिलिटी हम यूज़ करते हैं। तो इस इस तरह के पार्ट हैं। तो ये सारे पार्ट आपको पता होने चाहिए कि अकॉर्डिंग टू भाई हाइड्रोलिक डिज़ाइन जो होता है वो किस तरह का होता है। तो चार पार्ट में हमने डिवाइड किया हुआ है, according to use, according to hydraulic design, according to material, according to stability जो होती है। तो चार तरह के डैम को हमने डिवाइड किया हुआ है। अब बोल रहा है कि भाखड़ा डैम जो होता है वो किस कैटेगरी में आता है।
यहाँ पर वैसे हमने ऑप्शन तो नहीं प्रोवाइड किए हैं, लेकिन आपको ये पता होना ज़रूरी है कि भाई भाखड़ा बांध जो है ये आता है पंजाब में एंड ये बना हुआ है कंक्रीट का, तो ये रिजिड डैम कहलाएगा। रिजिड, रिजिड डैम है ये, ऑप्शन नहीं दिया है लेकिन रिजिड डैम आप इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। बाकी आपको और भी थोड़े बहुत पॉइंट पता होने चाहिए कि भाई कौन कौन से रिजिड डैम होते हैं। तो रिजिड डैम वो होते हैं जिसको आप रिजिड मटेरियल से बनाते हैं। रिजिड मटेरियल जो हो गया हमारे पास भाई कंक्रीट हो गया, स्टील हो गया, टिम्बर हो गया, मैसनरी जो होती है वो हमारे पास रिजिड मटेरियल की कैटेगरी में आते हैं। अब यहाँ पे भी बहुत सारी कैटेगरी आती हैं कि भाई कौन-कौन सा डैम जो है रिजिड कैटेगरी में आता है। तो एक तो मैंने आपको यहाँ पे बता दी कि भाखड़ा डैम जो है ये है, एंड सेकंड वन जो है रिहिंद डैम। रिहिंद डैम जो है ये यूपी में है, ये भी कंक्रीट का ही बना हुआ है। तो ये दो एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिए, इस दोनों एग्जाम्पल को आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, gravity dam are those. Gravity dam वो होता है in which stability is maintain through the counter action of gravity force alone due to their, due to their. So जहाँ पर भी Gravity डैम की बात आती है तो ये जितनी भी फोर्सेस इस पर लगती है तो ये अपना उसका ओन वेट जो होता है, सेल्फ वेट जो होता है, उससे ही रजिस्ट करता है। तो यहाँ पर हमारा ओन वेट जो होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगले जो पॉइंट है यहाँ पे strike out the incorrect answer and fill up the blank. वैसे यहाँ पे मैंने ऑप्शन नहीं दिए हैं, ऑप्शन दे दूंगा तो आप फिर भी तुक्का लगाएंगे। तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत याद होना चाहिए कि भाई क्या होगा इस क्वेश्चन में। अब यहाँ पे देखिए, the silt deposit will be dash. Silt deposit जो होता है डैश होता है if the soil of the catchment area is loose. Silt deposit जो होती है will be less या फिर more if the soil of the catchment area is loose. अगर सॉइल जो है कैचमेंट एरिया के वो लूज है तो सिल्ट डिपॉजिट जो होगी वो क्या होगी, कम होगी या फिर ज़्यादा होगी। ये पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो अगर सिल्ट डिपॉजिट ज़्यादा होगी, मोर होगी, तो कैचमेंट एरिया जो होगा सॉइल का वो लूज होगा, तो यहाँ पे मोर आंसर आएगा, ये याद रखिए। अगला देखिए, storage capacity of the reservoir should be dash by ten to fifteen percent than the average yield of the catchment. क्या ये सही है या फिर गलत है? स्टोरेज कैपेसिटी जो होती है रिजर्वोयर की should be, should be greater, should be greater होगी बाय टेन टू पंद्रह परसेंट, दस से पंद्रह percent than the average yield जो होता है कैचमेंट एरिया। तो यहाँ पे ग्रेटर आएगा, ग्रेटर हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए मैंने आपको भाखड़ा डैम के बारे में बताया था, Bhakra dam is dash. Bhakra dam जो है वो क्या है?
तो भाखड़ा डैम जो है वो, अम, पीछे बता चुका हूँ, रिजिड डैम है, रिजिड। अब देखिए Pong dam at Talwara is an dash dam. Pong dam जो है तलवाड़ा में है, इज एन डैश डैम, कौन सा डैम है वो? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये, अ, पोंग डैम जो है एक Earthan dam है, Earthan dam. Earthan dam जो होता है, अ, ये नॉन रिजिड डैम होते हैं। तो ये नॉन रिजिड जो होते हैं या तो पत्थर के बनाए हुए होते हैं या फिर, अ, किसी, अम, रॉक के बनाए हुए होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब अगला क्वेश्चन देखिए, लाइव स्टोरेज जो होती है वो बराबर होती है किसके बराबर होती है? Gross storage dash storage. Live storage जो होती है वो होती है, अ, gross storage and dead storage जो होती है, यहाँ पे डेड स्टोरेज आएगा हमारा आंसर, डेड स्टोरेज। अब यहाँ पे देखिए Gravity डैम के क्वेश्चन आ गए। पीछे हमने रिजर्वॉयर एंड डैम्स के क्वेश्चन डिस्कस किए थे, अब यहाँ पे Gravity डैम के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, 10 क्वेश्चन हैं, वो सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अब Gravity डैम से पे फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, gravity dam are prefer. Gravity dam जो होता है प्रेफर करते हैं if the valley has dash and dash. Valley जो होती है डैश एंड डैश होती है, तो वैली जो होती है वो स्टीप साइड स्लोप होता है, जो स्टीप होता है, स्टीप साइड स्लोप होता है, एंड यहाँ पर जो आएगा वो क्या आएगा, high flank. High flank, high flank जो होता है किनारा आप उसको बोल सकते हैं, या फिर बगल, या फिर जो, अ, टॉप होता है उसका वो बोल सकते हैं। तो हाई फ्लैंक होता है, स्टीप, अ, साइड स्लोप होता है एंड हाई फ्लैंक होता है। अब अगला देखिए, gravity dam are generally in plane. Gravity dam जो होता है जनरली डैश इन प्लेन क्या होता है, तो स्ट्रेट होता है, प्लेन में स्ट्रेट होता है। अब देखिए अगला देखिए, uplift is reduce by providing dash in the body of the dam. Uplift जो होती है वो is reduce by providing dash in the body of the dam. Uplift आपको अगर रिड्यूस करनी है तो डैश जो होता है आपको प्रोवाइड करना पड़ता है बॉडी ऑफ द डैम में। तो क्या आएगा इसमें, तो इसमें ड्रेनेज होल आपको प्रोवाइड करेंगे तब आप इसको रिड्यूस कर सकते हैं, ड्रेनेज होल जो होते हैं, ये आप याद रखिए। अगला देखिए, the separation of cement water paste from the rest of the material is called, rest of the material is called dash. आप उसको क्या बोलते हैं, तो इसको सभी को पता है कि भाई इसको सेग्रीगेशन ही हम बोलते हैं। अब अगला देखिए, gallery is a dash, gallery is a dash left in completed dam.
सो गैलरी जो होती है एक पैसेज होती है, गैलरी एक पैसेज होती है लेफ्ट इनकम्प्लीटेड डैम, तो यहाँ पे पैसेज आएगा। अगले देखिए यहाँ पे फिलअप्स ही हैं यहाँ पर। तो फिलिप्स में जो फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि gravity dam are provided with a spillway. Gravity dam जो होता है उसमें भी स्पिलवे होते हैं ताकि पानी आप जब मर्जी चाहें तब छोड़ सकते हैं। Dash the body of the dam section, dash the body of the section कहाँ पर? इन साइड में होते हैं, इन साइड में होते हैं। Gravity dam are provided with a spillway inside the body of the dam, inside में आप स्पिलवे प्रोवाइड करते हैं। अगला देखिए gravity dam dash be constructed to much larger height. Gravity dam dash, तो Gravity डैम जो होते हैं can be constructed to much larger height, तो Gravity डैम जो होती है इसकी हाइट बहुत ही ज़्यादा होती है। अगले देखिए gravity dam is dash dam, gravity dam जो होता है एक रिजिड डैम होता है। अगले देखिए gravity dam takes dash time for construction, तो Gravity डैम जो होता है इसको कंस्ट्रक्शन करने में बहुत ही टाइम लगता है, मोर टाइम्स। अगले देखिए Gravity डैम्स आर प्रेफर, आप प्रेफर करते हैं where side of the valley dash step, तो यहाँ पे आर आएगा, सिंपल कुछ नहीं आएगा, आर स्टेप। अब अगले जो क्वेश्चन है वो Earthan dam से लिए गए हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the process of conveying and depositing the material by water, the process of conveying and depositing the material by water is called, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं alter hydraulic sluicing, alter hydraulic sluicing, तो इस यहाँ पर ये आंसर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देखिए, spillway is provided dash the body of dam. देखिए यहाँ पे हम Earthan dam की बात कर रहे हैं, पीछे हमने Gravity डैम की बात की थी, वहाँ पे इनसाइड था लेकिन यहाँ पे आउटसाइड होता है। स्पिलवे जो होता है आउटसाइड में आप प्रोवाइड करते हैं अगर Earthan dam की बात करेंगे हम तो। अब अगला देखिए, outlet are provided for passing, outlet are provided for passing dash, तो इरिगेशन सप्लाई जो होती है उसके लिए आप आउटलेट जो होता है उसको आप प्रोवाइड करते हैं इरिगेशन की सप्लाई के लिए। अब अगला देखिए, the centre line of the cut off wall is kept parallel to the centre line जो होती है कट ऑफ वॉल का वो आप पैरेलल रखते हैं टू the, किसके पैरेलल रखते हैं? तो सेंटर लाइन जो होती है, जो डैम होता है उसकी, डैम की सेंटर लाइन जो होती है उसके पैरेलल ही आप रखते हैं, ये सेंटर लाइन जो होती है कट ऑफ वॉल की।
अब Earthan dam के यहाँ पे, अ, फिलअप्स भी देख सकते हैं आप, ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, cut off wall is provided to dash the path of percolating water. Cut off wall जो होती है प्रोवाइड करते हैं ताकि ये इंक्रीज कर सके पाथ जो होता है परकोलेटिंग वाटर का, तो यहाँ पे इंक्रीज हमारा आंसर आएगा। अगला देखिए, cut off wall dash in the body of dam. Cut off wall जो होती है वो डैश होती है, डज नॉट एक्सटेंड, वो नहीं बढ़ती है बॉडी ऑफ डैम जो होती है, कट ऑफ वॉल जो होती है। नेक्स्ट देखिए, below the passage line there are dash hydrostatic pressure in the dam. तो क्या रहेगा, तो उसमें पॉजिटिव होता है। Below the seepage line there are positive hydrostatic pressure in the dam, positive यहाँ पे आएगा। अगला देखिए, structural failure in earthen dam may occur due to dash. Structural failure जो होता है Earthan dam में वो किसकी वजह से आपको देखने को मिलता है, स्लाइडिंग जो होती है उसकी वजह से, स्लाइडिंग की वजह से। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, if in the earthen dam material are used water tight, material जो आप यूज कर रहे हैं वाटर टाइट है, देन ग्रेडियंट will be, जो ग्रेडियंट होता है वो क्या होता है, स्टीफ होता है। वाटर टाइप अगर आप, अ, मटेरियल यूज कर रहे हैं तो ग्रेडियंट जो होता है वो स्टीफ होता है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड 20 क्वेश्चन। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वैसे 20 से ज़्यादा ही क्वेश्चन थे लेकिन 20 ही हम मान के चलते हैं। तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।